पिछले वर्ष हम सोच रहे थे कि कुछ समय बाद क्रोना वारे से उपजी महामारी समाप्ट हो जाएगी और फिर हमारा जीवन सामानने हो जाएगा लेकिन ये सोच निश्टित रूप से गलत साबित हुई है फ्लू की तरही सार्स कोविट टू मानव का इस्थाई दुश्मन बन सकता है ये फ्लू की तरही नुखसान दायक होगा लेकिन उस से कहीं ज्यादा बुरा होगा और यदि ये धीरे धीरे खत्म भी हो गया तो हमारा जीवन और रोजमरा के जिन्दगी तब तक पूरी बदल होगी तब जीवन के फिर से पटरी पर आने का विकल्फ खत्म हो गया होगा और सिर्फ आगे बढ़ना होगा लेकिन सवाल है कि वास्ताओं में क्या होगा ये आम बात है कि अबादी अगर एक बार हर्ड इमिनिटी यानि की बिमारी से लड़ने की शमता हासिल कर लेती है त प्रतिरू धक्षमता उनमें विक्सित होती जो संक्रमण से उबर चुके हैं ठीका करण के बाद उनमें प्राकरतिक रूफ से हर्ड इमिनिटी भी विक्सित हो चुकी होती है दुनिया भर में ये एक सिलसिला है जो महमारी से उबरने के दौरान देखने को मिलता है मगर क्र दिनिया के आने देशों के मकाबले सबसे तेजी से वैक्सीन हो रही है वहां भी ये मुम्किन नहीं हो पा रहा है यूनिवर्सटी आफ वाशिंटन के क्रिस्टफर मुर्रे और लंदन स्कूल आफ हाईजीन एंड ट्रोपिकल मैडिकल के पीटर प्यॉट ने अपने ट्राइल के दौरान पाया गया है कि वो पहले एक स्ट्रेंज से संक्रमित थे लेकिन बाद में उनमें उसके म्यूटन से लड़ने को लेकर हर्ड इम्यूनिटी या प्रतिरुधक्षमता विक्सित नहीं हुई और वो फिर से संक्रमित हो गये ब्रजील के कुछ हिस्तों से इसी तरह की रिपोर्ट मिली है जहां करोना का प्रोकॉप था और बाद में उन्हें ने सिरे से महमारी का सामना करना पड़ा लिहासा मौजूदा महमारी से निपटने का एक मात रास्ता संपूर्ट टीका करन बचता है और वास्तों में कुछ वैक्सिन ने वेरियंट से नि हो पाया तो मुश्किल खत्म होने वाली नहीं है मुमकिन है कि दुनिया के किसी छोटे से हिस्से में मामूली से आबादी का टीका करन पूरा हो जाया जैसा कि इसराइल ने क्या लेकिन ये कारगर नहीं होगा क्योंकि वायरिस फिर नए रूप में सामने आएगा और उनकी सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें